नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ स्टफ पिज़्ज़ा बन। जितना ये दिखने में अट्रैक्टिव लगता है उतना ये खाने में भी बहुत ही मज़ेदार लगता है। बच्चों से लेकर बड़ों तक को ये पिज़्ज़ा बन है खाने में बहुत ही बेहतर लगेगा और बहुत ही जल्दी से बन जाता है। तो देर नहीं करते, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें इसमें क्या-क्या चाहिए हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस साइज़ के बन ले लिए हैं, ये मैंने दो बन लिए हैं, आपको ये मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया एक प्याज, इसे बारीक काट लिया है। एक छोटा सा शिमला मिर्च, उसे भी बारीक काट लिया है। दो हरी मिर्च, एक चीज़ का क्यूब और दो चम्मच टोमेटो सॉस। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच ओरेगैनो, एक चम्मच बटर, दो चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच और पनीर करीब दो चम्मच। इसे मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है। तो चलिए बन बनाना शुरू करते हैं, पिज़्ज़ा बन। तो उसके लिए हम सबसे पहले ये बन को ले लेंगे और इसे हमें बीच से काटना है। तो मैं यहाँ पे एक नाइफ़ की मदद ले रही हूँ और बीच से पहले आपको पूरे बन को गोल घुमाते जाना है और ये जो बीच का पार्ट है आपको निकाल लेना है। इसके अंदर ही हम स्टफिंग डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऊपर का इस तरह से पार्ट निकाल लिया है ये नाइफ़ की मदद से। अब इसे मैं इस तरह से पूरा निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं पूरा मैंने निकाल लिया है। अब अंदर से भी हमें थोड़ा-थोड़ा निकालना है ताकि हम अच्छे से स्टफिंग इसके अंदर डाल सके। तो यहाँ पर मैं इस तरह से सारा निकाल लिया है। अब चम्मच की मदद से थोड़ा-थोड़ा करके निकाल लेंगे सारी ये अंदर का जो बन है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से सारा निकाल लिया है। अब देख सकते हैं एकदम परफेक्ट हमारा होल हो चुका है बन के अंदर। मैं आपको दिखा देती हूँ, अच्छे से स्टफिंग भी इसके अंदर जाएगी। इसी तरह से मैंने जो ये दूसरा बन है वो भी तैयार कर लिया है। अब ये जो बीच से हमने खाली किया है तो यहाँ पे मैंने इस तरह से निकाल लिया है। अब इसके ब्रेड क्रम्ब भी बना सकते हैं या फिर इससे आप ब्रेड उपमा भी बना सकते हैं, दोनों आप कर सकते हैं इससे। तो यूज़ कीजिएगा इसे भी। अब हम ले लेंगे टोमेटो सॉस। इसके अंदर हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, या तो आधी चम्मच नमक, ये एक चम्मच ओरेगैनो और ये एक चम्मच काली मिर्ची पाउडर। अब अच्छे से इन सबको हम मिला लेंगे तो एक हमारी परफेक्ट सॉस बन जाएगी ये। तो इस तरह से हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। आपको मैं दिखा देती हूँ, कुछ इस तरह से हमारी ये सॉस तैयार हो चुकी है। अब हम एक बन को लेंगे और इसके अंदर ये अच्छे से सारी सॉस हम लगाएंगे। अंदर अंदर तक जहाँ पे हमने ये होल किया है बीच में पहले डाल देनी है और इसकी साइड्स पे भी चम्मच की मदद से आपको सारे में ये इस तरह से लगाते जाना है। गोल घुमाते जाइए और बन पर अच्छे से लगा दीजिए।
तो यहाँ पर मैंने इस तरह से इसे लगा लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे प्याज। तो मैं ये एकदम बारीक काट लिया था प्याज को, ये डाल देंगे थोड़ा सा। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। और फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ये पनीर। तो इस पनीर के टुकड़ों को भी मैंने बहुत बारीक काटा है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे शिमला मिर्च इस तरह से, थोड़ा सा हल्का सा नमक। नमक डालने के बाद इसके अंदर डालेंगे हल्का सा काली मिर्ची पाउडर। और यहाँ पे हमने जो चीज़ लिया था एक क्यूब, उसे हमने कद्दूकस कर लिया, यानी कि ग्रेट। अब इसके अंदर थोड़ा सा डालेंगे और थोड़ा सा दूसरे बन में हम डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से डाल दिया है। अब इसके ऊपर डाल देंगे चिली फ्लेक्स और एक शिमला मिर्च का टुकड़ा मैं इस तरह से रख दे रही हूँ। अब इसे हमें सेकना है। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इस तरह से गैस को ऑन कर दिया है। इसके अंदर हम डालेंगे Butter और Butter को इस तरह से हम फैला देंगे पूरी कढ़ाई के अंदर। तो यहाँ पे Butter भी मेल्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब जो हमने बन तैयार करके रखा था इसके अंदर धीरे करके डाल देंगे। धीरे से डालने के बाद इसके ऊपर भी हमें थोड़ा सा Butter लगाना है। तो चम्मच के उल्टी साइड पर मैंने Butter ले लिया है। अब जो ये ऊपर वाला सर्कल है इस पे हम सारे में ये Butter को अच्छे से लगा लेंगे। इससे ये खाने में और भी बेहतरीन लगेगा। इसे ढककर भी अभी हमें पकाना है। तो इस तरह से ऊपर अच्छे से Butter लगा दीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से Butter लगा लिया है, आप देख सकते हैं पूरे सर्कल पर। मैं आपको दिखा देती हूँ। आज हम इसे कढ़ाई पर बना रहे हैं, बहुत ही खाने में बेहतरीन लगता है। अब इसे ढककर धीमी आंच पर हम पाँच मिनट तक चीज़ मेल्ट होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं, चलिए ढक्कन को खोल देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से ये सिक चुका है, हमारा जो चीज़ है वो भी मेल्ट हो चुका है। अब इसे हम ये करछी की मदद से निकाल लेंगे। बहुत ही बेहतरीन लग रहा है हमारा ये Stuffed Pizza Bun। इसी तरह से मैं दूसरा भी बना लूँगी। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में Butter डाल लिया था और इस बन को मैंने ऊपर से पहले से ही Butter लगा लिया था। इसे भी ढककर हम चीज़ मेल्ट होने तक पका लेंगे। तो लीजिए तैयार है बढ़िया सा Stuffed Pizza Bun। दिखने में जितना अट्रैक्टिव उतना खाने में भी मज़ेदार। बच्चों और बड़ों को दोनों को ही बहुत ही पसंद आएगा। तो इसे बनाइए और मुझे बताइए कमेंट्स में आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.